बिना गैस जलाए और वो भी स्वादिष्ट मिठाई ब्रेड की आप इसे चुटकियों में बना सकते हैं। दोस्तों, मात्र दो मिनट का समय लगेगा और आप इस मिठाई को फटाफट बना लेंगे। खाने में एकदम टेस्टी है और बहुत ही बढ़िया सी मिठाई हमारी बनकर तैयार हुई है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों, यहाँ की रेसिपी कैसी बनी, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ ले लेते हैं दूध और दूध हमने लिया है गरम। हमने एक कप के करीब दूध ले लिया है और इसे दूध को गर्म कर दिया है। गर्म दूध है, गुनगुना, जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है उतना ही है। केसर इसमें डाल दी है ताकि वो कलर अपना छोड़ सके। अब हम डालेंगे इसमें दो छोटे चम्मच पिसी हुई चीनी। शुगर पाउडर हमने इसमें डाल दिया है ताकि ये आसानी से डिज़ोल्व हो जाए। अब हम इसे चम्मच से अच्छे से चला लेते हैं दोस्तों। और अब हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर डाल देंगे दोस्तों इसमें, और डालेंगे कुछ कटे हुए पिस्ता। इनको हम यहाँ डाल देते हैं और इसे चम्मच से हम चला लेते हैं। आप ड्राई फ्रूट्स में और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने सिर्फ पिस्ता का यूज़ किया है। अभी हम इसे रख देंगे थोड़ी देर के लिए। उसके बाद में दोस्तों हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। इधर हमने ले ली है ब्रेड। अब हम इसे ब्रेड से बना रहे हैं तो ब्रेड ले लेंगे और इनके जो किनारे हैं इन्हें हम एक नाइफ़ की सहायता से हटा देंगे। तो मैंने चारों तरफ से इन किनारों को हटा दिया है। और अब दोस्तों हम इसे बीच में से भी इस तरह से ट्रायंगल शेप में काट लेंगे। आप कोई भी शेप इसमें दे सकते हैं, चाहे तो आप इसे गोल भी तैयार कर सकते हैं। मैंने इसे ट्रायंगल शेप में काटा है। दूसरी ब्रेड है उसको भी मैं इस तरह से ले लेती हूँ और उसे भी हम इस तरह से ट्रायंगल शेप में काट लेंगे। तो सबसे पहले हम इसके किनारे हटा लेते हैं। चारों तरफ से किनारे हैं, बहुत आसानी से हट जाते हैं। और दोस्तों ये जो किनारे बच रहे हैं इनका आप ब्रेड क्रम बनाकर रख सकते हैं, जिससे कि आप कोई भी नमकीन रेसिपी तैयार करें तो उसमें इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद में हमने यहाँ ये ब्रेड को इस तरह से ट्रायंगल शेप में काट लिया है। अब हमने ताज़े दूध की मलाई ले ली है और उसमें एक चम्मच शुगर है, उसे हम यहाँ पिसी हुई शुगर को डाल देते हैं और इसे चम्मच से अच्छे से चला लेंगे। बिल्कुल यह है एक क्रीम की तरह काम करेगी, बहुत ही बढ़िया सा हमारी जो मिठाई है उसमें टेस्ट आएगा। तो अब जो हमने ब्रेड काट के रखी थी उनको ऊपर इस जो ये मलाई है इसको हम ये लगा देते हैं, इस तरह से लगा देंगे। और लगाने के बाद में जो दूसरी ब्रेड है उससे इस तरह से इसे कवर कर देंगे। तो मतलब ये एक पीस हमारा बनकर रेडी हो गया है। इस तरह से हम दूसरी ब्रेड पर भी इन्हें लगा लेते हैं और दूसरे पीस से ब्रेड के जो दूसरा पीस है उससे हम इसे कवर कर देते हैं। तो इस तरह से हम चार पीस बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ दोस्तों देखिए बनाकर इस तरह से मिठाई के जो पीस हैं उन्हें तैयार कर लिया है ब्रेड के। अब क्या करेंगे, इसे एक प्लेट में अपन फैला लेते हैं और फैलाने के बाद में ऊपर से जो हमने दूध तैयार किया था, केसर वाला दूध, उस दूध को हम इसके ऊपर धीरे धीरे चम्मच से इस तरह से फैलाते जाएँगे ताकि ये ब्रेड इस दूध को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। तो आराम आराम से आप इस तरह से इस मिठाई को रेडी कर सकते हैं। खाने में दोस्तों बहुत ही बढ़िया है, एकदम सॉफ्ट है, मुलायम है और आपके बिल्कुल मार्केट जैसी Rasmalai जैसे ही आपको इसका टेस्ट आएगा। तो एक बार आप दोस्तों इस मिठाई को बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो मैंने इस तरह से इसे रेडी कर दिया है और ये देखिए बिल्कुल हमारी मिठाई बनकर रेडी है, वो भी बिना गैस जलाए आप इसे मात्र दो मिनट के अंदर से रेडी कर सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी है और सॉफ्ट है, मुलायम है। थोड़ी देर के लिए आप इसे फ्रिज में रख दीजिएगा और जब ये ठंडी हो जाएगी तो उसके बाद में आप इसका मज़ा लीजिएगा। दोस्तों मैं आपको इसे एक बार पीस को काट के दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया सी और सॉफ्ट सी हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। तो इस तरह से आप इजीली इस मिठाई को घर पर तैयार कर सकते हैं। दोस्तों आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा।